दुनिया भर में तबाही मचा देने वाले कोरोना वाइरस ने भारत में भी अपने पैर पसार लिए है गुरवार दो पहर तक देश में इस महामारी से पीर्ट लोगों की संख्याच 650 के पार पहुच चुकी है इस बीच ये महामारी भारत में समुदाय के बीच में ना फैले ऐसे में भर्ट सरकार ने किस दिनों का लोगडाउन लगा दिया है इस लोगडाउन के दूसरे दिन मोधी सरकार ने राहत पैकेश का एलान किया लेकिन जिस तरहां हर योजना को अगले तीन महीने के लिए तयार किया गया है उसे इस बात के संभावना को बल मिलने लगा है कि क्या ये लोगडाउन का संकट 21 दिनों से बड़ा होने वाला है क्या 21 दिनों से आगे बढ़ सकता है लोगडाउन पियम मोधी ने जब देश को कुरोना महामारी के मसले पर देश को संभोधित किया था तब उन्होंने देश मासियों को दो से तीन हफते की इसके बाद पहले एक दिन का जनता कफ्यों लगाया गया लेकिन 24 मार्च को 21 दन का महा कफ्यों लगा दिया गया यानि 14 अपराल तक लोगों को अपने घरों में ही कैद रहना है लेकिन अब जिस तरहा से तीन महीने तक की राहतों का एलान किया जा रहा है ऐसे में ये कयास लगाय जा रहे है कि सरकार आगे की तयारियों को लेकर आगे बढ़ रही है हलांकि केंदे सरकार ने इस बात की पुष्टी नहीं की है सवाल उठ रहा है कि अगर कोरोना वाइरस के हालात नहीं सुधरते हैं तो क्या लोकडाउन को एकस दन से बढ़ा कर अपरैल, मई और जून तक जारी रखा जा सकता है इस पर आपके जो भी विचार हूँ हमें नीचे कमेंशेशन में ज़रूर बताइएगा और हाँ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा